नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल एवरीथिंग विद Archana में। तो आज का जो हमारा वीडियो है वो LSCS topic पर होने वाला है, यानी कि आज के टाइम में जो cesarean section इतना किया जा रहा है, यानी कि डिलीवरी के लिए किसी भी प्रेग्नेंट लेडी का जो डिलीवरी हो रहा है वो ज़्यादातर LSCS के थ्रू हो रहा है, यानी कि C-section, जिसे कि सिजेरियन बर्थ भी कहते हैं। तो normal delivery और एक होता है C-section। नॉर्मली अगर हम लोग समझें तो आम बोलचाल की भाषा में कहा जाता है कि ऑपरेशन के द्वारा बच्चा होना, ठीक है। तो इसमें मेनली हम लोग समझेंगे कि LSCS होता क्या है, ये किस तरह का Procedure है, किस कारण से हमें LSCS करना पड़ता है, यानी कौन-कौन से ऐसे फैक्टर हैं, क्योंकि normal delivery हो सकती है लेकिन C-section क्यों किया जा रहा है, कुछ तो रीज़न होगा उसके पीछे, और किस तरह के पोजीशन में किया जाता है, किस तरह से बेहोशी दी जाती है और किस तरह से ये Procedure step by step कैसे किया जाता है, ओटी में जाने से लेकर ओटी से बाहर निकलने तक, यानी बच्चे के होने तक जो भी स्टेप्स हैं वो सब हम लोग इसमें देखेंगे, पढ़ेंगे और देखेंगे क्या-क्या इससे Risk हो सकते हैं, complications हो सकते हैं आगे चलकर, ठीक है। तो उन सारी चीज़ों को step by step हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं C-section होता क्या है, ठीक है। तो LSCS जो है वो एक तरह का सर्जिकल Procedure है और LSCS का जो पूरा फुल फॉर्म होता है वो होता है लोअर सेगमेंट cesarean section, ठीक है। लोअर सेगमेंट cesarean section, इसे आप समझ लीजिए इसका फुल फॉर्म। और ये एक तरह का सर्जिकल Procedure है जिसका यूज क्यों किया जाता है, तो बच्चे को डिलीवर करने के लिए, ठीक है। अगर इन केस होता है कभी-कभी कि वेजाइना के थ्रू बच्चे का normal delivery नहीं हो पा रहा, कोई दिक्कतें हो जाती हैं, या फिर पहले से ही पता रहता है कि यानी कि जो मदर हैं उनके बॉडी में कुछ दिक्कतें हैं, कुछ हेल्थ इश्यू हैं, बच्चे का कुछ हेल्थ इश्यू है, तो उस कंडीशन में होता है कि वेजाइना के थ्रू जो डिलीवरी है वो नॉर्मल नहीं माना जाता, यानी बहुत complications हो सकते हैं। तो इसके जगह पे cesarean section से delivery करवाना जो होता है वो सेफ़ माना जाता है। तो ये एक तरह का सर्जिकल Procedure है जिसमें कि इंसीजन लगाया जाता है एब्डोमेन पे और फिर बच्चेदानी यूट्रस पे और फिर बेबी को आउट किया जाता है, ठीक है। ये मेनली दो टाइप के होते हैं, यानी कि इलेक्टिव सर्जरी और इमरजेंसी सर्जरी। तो इलेक्टिव सर्जरी जो होते हैं वो पहले से प्री प्लान्ड होते हैं, ठीक है, यानी पहले से प्लानिंग है कि इस डेट पे इनका डिलीवरी होने वाला है। इमरजेंसी में क्या है कि जैसे कि किसी को अचानक से लेबर पेन होने लगा तो इमरजेंसी हो है, अचानक से उनका डिलीवरी बिना किसी डिफाइंड डेट, बिना किसी प्लानिंग के हुआ है, ठीक है, अचानक से, तो वैसे केस को इमरजेंसी कहेंगे। और जो पहले से प्री प्लान्ड एक डेट दिया गया है तो वो हमारा इलेक्टिव होता है।
अब हम लोग देखेंगे उन कारणों को जिसके कारण हमें ये ऑपरेशन के थ्रू बच्चा करवाना पड़ता है, ठीक है, यानी कि cesarean section करना पड़ता है। तो पहला कारण है कि फीटल डिस्ट्रेस, यानी कि हो, हो सकता है कि अगर नॉर्मल अगर वेजाइनल डिलीवरी किया जा रहा है तो बच्चे का हार्ट रेट जो है वो गड़बड़ हो जाए, या फिर जो मदर है उनके हार्ट रेट में कुछ गड़बड़ी आ जाए, इरेगुलर हो जाए, कुछ हेल्थ इशू हो जाए, ठीक है। तो फीटल डिस्ट्रेस होता है, यानी कि उसके हार्ट रेट में कोई दिक्कतें आ जाएँ और भी कोई दिक्कतें होती हैं, ठीक है। तो अब जो सेकंड है हमारा वह है अम्बिलिकल कॉर्ड प्रोलेप्स। इसमें क्या होता है कि अम्बिलिकल कॉर्ड जो है वो सर्विक्स, ठीक है, सर्विक्स के बाहर आ जाता है, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि सर्विक्स के बाहर आ गया तो एक तरह का ऑब्स्ट्रक्शन हो गया, बच्चा वहाँ से अच्छे से नहीं निकल पाएगा, ठीक है। बेबी के बाहर आने से पहले वहाँ पे क्या हुआ है, अम्बिलिकल कॉर्ड वहाँ पे ब्लॉकेज कर देता है सर्विक्स के पास, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट है अम्बिलिकल कॉर्ड कंप्रेशन, यानी कि जो अम्बिलिकल कॉर्ड होता है, जिससे कि कॉर्ड है समझिए तो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, ठीक है, जिससे कि मदर के बॉडी से बच्चे में कनेक्शन होता है, एक पाइप है, ठीक है। तो ये अम्बिलिकल कॉर्ड क्या होता है, बहुत ही घेर लेता है बच्चे को, बच्चे के गर्दन में, शरीर में पूरा लिपट जाता है, ठीक है। तो इस कंडीशन में भी बहुत ही रिस्की होता है वेजाइनल डिलीवरी करवाना, इसीलिए इसमें LSCS करवाया जाता है, ठीक है, अम्बिलिकल कॉर्ड कंप्रेशन। अब नेक्स्ट है कि लेबर इज़ नॉट प्रोग्रेसिंग। तो इसमें क्या होता है कि सर्विक्स जो है वो डायलेट हो गया, ठीक है, यानी कॉन्ट्रेक्शन रिलैक्सेशन हो ही नहीं पा रहा, तो बच्चा बाहर नहीं निकल पाएगा, तो लेबर इसमें नहीं हो रहा, लेबर पेन, कॉन्ट्रेक्शन रिलैक्सेशन नहीं हो रहा, तो कॉन्ट्रेक्शन नहीं होगा तो बेबी आउट नहीं हो पाएगा, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट है हेल्थ कंडीशन, यानी कि हो सकता है कि हार्ट डिजीज वगैरह है अगर पेशेंट को, ठीक है, जो मदर है उसे मान के चलिए हार्ट डिजीज है या फिर कोई अनदर प्रॉब्लम्स हैं, हेल्थ इशू है, तो उस कंडीशन में LSCS ज़्यादा सेफ माना जाता है। ट्रांसवर्स लाइन कि जो बच्चा है वो मुड़ गया है, यानी कि उसका जो बॉडी और ये है वह हॉरिजॉन्टली आ गया है, ठीक है, तो उससे भी ब्लॉकेज हो गया है, तो हॉरिजॉन्टल आ गया तो साइड में आ गया है, ठीक है, तो वहाँ भी वो कैसे निकलेगा, सिर और पैर तो अपोजिट साइड हो गया है, जिस साइड से सर्विक्स है उस साइड से निकल नहीं पाएगा, तो ट्रांसवर्स लाई होने के कंडीशन में भी बच्चा जो है आसानी से वेजाइना के थ्रू नहीं आउट हो पाएगा। अब नेक्स्ट है हमारा कारण, वो है एक्सपेक्टिंग मल्टीपल्स, यानी कि हो सकता है कि एक से अधिक बच्चे हों, जिसमें दो तीन चार जितने, तो मल्टीपल्स यानी कि एक से ज़्यादा बच्चे होने के चांस हैं, हो सकता है ट्विंस हों, ट्रिपल हों, तो उस केस में भी LSCS ज़्यादा सेफ माना जाता है। उसके बाद है प्लेसेंटा प्रेविया। तो इसमें क्या होता है कि प्लेसेंटा जो है वो बच्चे बच्चे से अटैच रहता है, ठीक है, यानी बच्चे और मदर के बीच में कनेक्शन बनाता है। तो वो जो है यूट्रस से अटैच यानी बच्चेदानी से, वो जब बहुत छोटा होता है प्लेसेंटा तो क्या होता है कि सर्विक्स का जो सर्विक्स के थ्रू ही तो बाहर आएगा बेबी, तो वहाँ पे निकलने का रास्ता ही ब्लॉक कर देता है प्लेसेंटा, ठीक है। तो इसके चलते बच्चा बाहर आ नहीं पाएगा वेजाइना के थ्रू, तो अदर ऑप्शन बचता है LSCS, ठीक है। उसके बाद होता है कि कुछ मैटरनल यानी माँ के शरीर में कुछ दिक्कतें हैं या फिर पहले cesarean section से ही डिलीवरी हुआ है Operation से ही, तो इस केस में भी उनको जो है cesarean section से ही करवाना पड़ता है, ठीक है। और होता है कि अब हमारा नेक्स्ट जो है कारण वो है सेफालोपेल्विक डिस्प्रोपोर्शन। इसमें क्या होता है कि बच्चा का सिर जो है बहुत बड़ा है या फिर उसका बॉडी बहुत बड़ा है, यानी बच्चा जो है बहुत ज़्यादा ग्रोथ किया है, तो उस कंडीशन में भी वेजाइना के थ्रू निकलना जो है सेफ़ नहीं माना जाता, ठीक है, कोई इशू हो जाता है मदर को, तो इस केस में भी LSCS किया जाता है। फिर एक पेल्विस जो है बहुत ज़्यादा ही स्मॉल है, डिलीवर डिलीवरी के लिए वो ज़्यादा स्पेस नहीं प्रोवाइड कर पा रहा, तो इस केस में भी हम लोग LSCS करते हैं, ठीक है। इसके बाद हमारा आता है कि किस पोजीशन में जो ये Operation है वो किया जाता है, ठीक है। तो पहला है सुपाइन पोजीशन, दूसरा है लिथोटमी पोजीशन। तो एक इमेज दिखाएंगे जिससे आप समझ जाएंगे क्लियरली कि कैसा सुपाइन पोजीशन होता है और लिथोटमी पोजीशन किस तरह का होता है। तो मेनली जो सुपाइन पोजीशन होता है वो सीधे जैसे हम लोग सोते हैं, यानी हमारा फेस जो है, पेट जो है और जो हमारे अंगूठे पैर वगैरह है वो छत की तरफ होते हैं ऊपर, तो वो सुपाइन है। लिथोटमी में दोनों पैर जो हैं एक मेटल स्ट्रिप के ऊपर टंगा रहता है, ठीक है, और ऐसे हम लोग लेटे रहते हैं सुपाइन में। तो वो अभी आगे इमेज दिखाएंगे जिससे आप एकदम अच्छे से समझ जाएंगे। तो हम लोग देखेंगे किस तरह से जो महिलाएं हैं उन्हें सुन्न किया जाता है, बेहोशी की हालत में लाया जाता है डिलीवरी से पहले। तो इसमें जनरल एनेस्थीसिया किया जाता है, यानी कि ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन है तो पूरी तरह से बेहोश कर दिया जाएगा पेशेंट को, तो वो जनरल एनेस्थीसिया है। दूसरा हमारा ऑप्शन है रीजनल एनेस्थीसिया का, यानी कि पीठ में सुई दिया जाता है और नीचे के पोर्शन को सुन्न कर दिया जाता है, तो वो हमारा स्पाइनल एनेस्थीसिया है और एपिड्यूरल एनेस्थीसिया है, ठीक है। तो अभी इस इमेज में देखिए, यहाँ पे देखिए ये लिथोटमी पोजीशन है, ठीक है। इस तरह से दोनों पैर ऊपर ये जो लगे हुए स्टैंड, इसे मेटल स्ट्रिप्स कहते हैं, और इस तरह से पेशेंट हमारा लेटा रहता है, ठीक है। और ये जो हमारा ये सुपाइन पोजीशन है जिसमें देखिए जो फेस है और जो पेट वगैरह है, पैर है, वो सब ऊपर की तरफ है, छत की तरफ फेस किए हुए है, ठीक है। और इसमें प्रेशर पॉइंट में हमारे एल्बो पे, वर्टिब्री पे, हमारे थाई पे, हील पे, हमारे सिर के पिछले हिस्से यानी ऑक्सीपिटल लोब पे प्रेशर पड़ रहा।
तो देखिए अब हम लोग देखेंगे किस तरह से ये पूरा प्रोसेस है स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। तो देखिए इस तरह से पेशेंट को ड्रैप किया जाता है, ढका जाता है पूरी तरह से, ठीक है, सर्जरी के दौरान। तो Procedure में पहला स्टेप होता है कि जिस पार्ट में Operation होता है, चाहे कोई भी पार्ट हो, उसे अच्छे से सफाई की जाती है ताकि जो है इन्फेक्शन ना होए, ठीक है। तो पहला है पेंटिंग, यानी कि सेवलॉन स्प्रिट बीटाडीन से वहाँ का अच्छे से सफाई करेंगे, ठीक है। यानी कि देखिए इस पार्ट का सर्जरी हो रहा है, यहाँ पे इमेज में दिखाया हुआ है, तो उस पार्ट को अच्छे से साफ़ किया जाता है, ठीक है। उसके बाद उसे अच्छे से स्टेरिलाइज्ड आइटम्स का यानी टवेल का, सीट्स का यूज करके उस एरिया को कवर किया जाता है, ठीक है। फिर है कि इस एरिया पे मार्किंग करेंगे कि कहाँ से कहाँ तक इंसीजन लगाना है, ठीक है। उसके बाद इंसीजन अप्लाई करेंगे, या तो वर्टिकली करेंगे या तो ट्रांसवर्स करेंगे, यानी ऊपर से नीचे। देखिए इमेज में जो ऊपर वाला है उसमें वर्टिकली लगा है, यानी ऊपर से नीचे इंसीजन लगा है, कट लगा है। और जो नीचे वाला इमेज है उसमें देखिए लेफ्ट से राइट लगा है, इसे हम लोग ट्रांसवर्स इंसीजन या फिर हॉरिजॉन्टल इंसीजन कह सकते हैं, ठीक है। तो इंसीजन पेट पे कट लगा दिए, चीरा लगा दिए, और उसके बाद जो एब्डोमिनल लेयर है उसे लेयर बाय लेयर जो है ओपन करेंगे। उसके बाद क्या होता है कि ये जो इंसीजन होता है मेनली तीन से चार इंच या फिर जैसा पेशेंट के लिए हेल्थ के ऊपर डिपेंड करता है कि मोटा है पतला है, या फिर वो डॉक्टर के ऊपर डिपेंड करता है कि उनको कैसा कंफर्ट है, ठीक है। तो इस तरह से इंसीजन लगाते हैं। एब्डोमेन पे इंसीजन लगाने के बाद जब लेयर बाय लेयर खोल लेते हैं तो तीन से चार इंच का इंसीजन जो है वो यूट्रस पे भी लगाते हैं। यानी मान के चलिए हमने एब्डोमेन पे पाँच से छः इंच का इंसीजन लगाया, उसके बाद जब उसे हम लोग लेयर बाय लेयर एब्डोमेन को खोल देते हैं तो उसके बाद बच्चेदानी पे भी हम लोग इंसीजन लगाते हैं जो कि तीन से चार इंच लगभग होता है, ठीक है, कट करते हैं उस पर। फिर क्या होता है कि जो ऑब्स्टेट्रिशियन होते हैं, यानी ऑब्स्टेट्रिशियन उसे कहते हैं जो कि डिलीवरी करवाते हैं, ठीक है, यानी स्पेशलिस्ट जो सर्जन होते हैं डिलीवरी करवाने के लिए, तो वो क्या करते हैं बच्चे को फिर क्या करते हैं आउट कर लेते हैं। बच्चेदानी में ही बच्चा होता है तो वहाँ से फिर बाहर निकाल लेते हैं, ठीक है। मेनली यही प्रोसेस है, कट लगाएं, ओपन किए, फिर बच्चे को बाहर निकालें। और फिर क्या करते हैं कि जो उसमें अम्बिलिकल कॉर्ड है, यानी जो बच्चे का बॉडी है वो माँ के बॉडी से जुड़ा रहता है, तो उसे फिर क्या करते हैं कट करते हैं, ठीक है। कट करने के बाद क्या करते हैं कि जो प्लेसेंटा होता है उसे जो है यूट्रस से बाहर निकाल देते हैं, बच्चेदानी से बाहर। अगर ये प्लेसेंटा का कुछ भी पार्ट अंदर रह जाए तो वो बाद में बहुत ज़्यादा ही ख़तरनाक होता है, ठीक है, यानी बहुत सारी दिक्कतें आ सकती हैं, वो कैंसर का रूप भी ले सकता है बाद में, बहुत सारी दिक्कतें हो सकती हैं उससे।
इसके बाद क्या करते हैं कि जहाँ पे हम लोगों ने इंसीजन लगाया था, चीरा लगाया था, उस पार्ट को हम लोग क्लोज करेंगे। यानी लेयर बाय लेयर हम लोगों ने सारे एब्डोमिनल लेयर्स को क्लोज कर दिया, यूट्रस को भी क्लोज कर दिया। अगर इसी टाइम कोई भी कॉन्ट्रासेप्शन यूज करना रहता है, जैसे मैं कॉपर टी हो गया, अगर किसी तरह का कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस अंदर इम्प्लांट करना होता है तो जब डिलीवर होता है प्लेसेंटा बाहर आउट हो जाता है, अम्बिलिकल कॉर्ड कट वगैरह हो जाता है और प्लेसेंटा बाहर हो गया तो अच्छे से क्लीन करके फिर उसमें क्लोज करने के टाइम में ही प्लेस कर देते हैं, ठीक है। यानी यूट्रस पे जहाँ ट्रांसवर्स इंसिजन लगाए थे उससे वाइक्रिल सूचर से क्लोज कर देंगे। फिर जो है क्लोज करने से पहले इसमें ध्यान से क्या करते हैं कि जो कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस है कॉन्ट्रासेप्शन के लिए वो प्लेस कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद लेयर बाय लेयर सारे एब्डोमिनल लेयर्स को क्लोज कर देंगे। अगर कोई स्टेपल करना चाहता है तो स्टेपल कर दें, नहीं तो टाँके लगा दें, ठीक है, यानी स्टिचेज अप्लाई कर दें। और मेनली जो सर्जरी टाइम होता है तो इलेक्टिव यानी कि जो प्री प्लान्ड होता है, ठीक है, तो इसमें लगभग 45 मिनट से एक घंटे लग जाते हैं। और जो इमरजेंसी होता है उसमें तो बहुत जल्दी करना रहता है, यानी बहुत ही ये तो आसानी से डिलीवर हो भी जाते हैं, ठीक है। तो ये लगभग 15 मिनट से 30 मिनट लगता है, लगभग आधा घंटा। अब हम लोग देखेंगे कि ये जो हमारा LSCS था उसके बाद किस तरह के कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं, यानी किस तरह के रिस्क होंगे, बाद में क्या क्या दिक्कतें हो सकती हैं। तो पहला है कि डिस्चार्ज होगा इंसीजन से, यानी जहाँ पे कट लगा था, यानी जहाँ से चीरा करके ओपन किया गया था तो वहाँ पे टाँके लगाए जाते हैं। तो टाँके के पास से थोड़ा बहुत फ्लूइड डिस्चार्ज होता है, पस वगैरह, अगर वहाँ पे इन्फेक्शन हो गया तो। उसके बाद हो सकता है कि इन्फेक्शन हो जाए, ब्लीडिंग हो वहाँ से। वैसे भी LSCS में बहुत ज़्यादा ही ब्लड लॉस होता है, ठीक है। उसके बाद होता है कि ब्लड क्लॉट कर जाए, तो ब्लड क्लॉट तो हो गया, ठीक है, उसको हम लोग ट्रीट कर सकते हैं, लेकिन ब्लड क्लॉट जब हमारे ब्लड स्ट्रीम में एंटर कर जाए तो एम्बोलिज्म की सिचुएशन क्रिएट कर देता है। इसके बाद हमारा है कि इंजरी टू ब्लेडर और बवेल, यानी कि हमारे ब्लैडर को इंजरी कर सकता है, क्योंकि ब्लैडर जो होता है वो यूट्रस के ऊपर ही तो होता है, और इंटेस्टाइन जो आते हैं उसमें भी थोड़ा इंजरी हो सकता है, इंस्ट्रूमेंट वगैरह वहाँ पर रिट्रैक्शन के लिए यूज होता है तो, तो हो सकता है वहाँ भी इंजरी हो जाए, ठीक है। रिस्क फ्रॉम एनेस्थीसिया, यानी कि पूरी तरह से बेहोश करके किया जाता है ऑपरेशन, या फिर पीठ में सुई देकर, यानी स्पाइनल एनेस्थीसिया या फिर एपिड्यूरल एनेस्थीसिया के थ्रू ऑपरेशन होता है। तो इसके बाद कुछ रिस्क होते हैं, यानी रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम हो सकता है, या फिर हो सकता है कि पीठ में बहुत ज़्यादा ही दर्द होता है, लोअर रीजन में थोड़ा पेन होने लगता है, ठीक है। तो ये थोड़े बहुत रिस्क हैं एनेस्थीसिया के कारण। उसके बाद होता है कि abnormalities related to placenta in future, यानी कि जब बेबी आउट हो गया तो उसके बाद क्या होता है कि प्लेसेंटा के अगर थोड़े से भी पार्ट अगर हों तो उससे जो होता है फ्यूचर में अगर वो प्रेगनेंसी अगर कंसीव करती हैं तो उसमें भी थोड़े इन्फेक्शन वगैरह के चांसेज होते हैं या फिर दिक्कतें हो सकती हैं, ठीक है। अब हमारा और भी है कि पेरिटोनाइटिस हो सकता है, यानी पेरिटोनियम का इन्फ्लेमेशन हो सकता है, ठीक है। और हो सकता है कि वहाँ पे एब्सेस वगैरह यानी पस का कलेक्शन होने लगे अंदर में ही पेल्विक रीजन में, वहाँ पे थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस हो जाए, यानी कि वहाँ पे क्या होता है कि वेन के इन्फ्लेमेशन को फ्लेबाइटिस कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस की चांसेज होती हैं, ठीक है। इन्फ्लेमेशन हो गया, फिर वहाँ पे ब्लड क्लॉट होके हमारे ब्लड स्ट्रीम में एंटर कर जाता है। फिर हो सकता है कि जो वहाँ पे टाँके लगे हैं अगर ज़्यादा प्रेशर पड़ता है तो वो खुल जाते हैं, यानी कि उन टाँकों के खुलने का बहुत कारण होता है, यानी कि बहुत ज़्यादा वेट अगर लिफ्ट कर लें, बहुत भारी उठा रहे हैं, ज़्यादा प्रेशर पड़ रहा है, छींक रहे हैं या फिर किसी कारण से हो सकता है, यानी टाँके खुल जाते हैं तो उसे उन डिहिसेंस कहते हैं। तो ये कंडीशन भी डेवलप हो सकती है। ये सारे कुछ कॉम्प्लिकेशंस हैं जो कि LSCS के बाद होते हैं। इसके बाद कुछ डिसएडवांटेज होते हैं इसके, जिसमें कि हमारे हैं कि longer recovery time than vaginal delivery, यानी वेजाइना के थ्रू जो डिलीवरी होता है उसमें बहुत जल्दी ही पेशेंट रिकवर कर जाता है, लेकिन ये बड़ा सा चीरा लगा के उसमें जो टाँके लगते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा ही रिकवरी टाइम लगता है, यानी रिकवर करने में थोड़ा टाइम लगेगा। उसके बाद होता है C section in future pregnancy, यानी कि अगर आगे भी प्रेगनेंसी कंसीव होती है और डिलीवरी होती है तो वो c section के थ्रू ही करना पड़ता है। ट्रबल ब्रेस्ट फीडिंग, यानी कि क्या होता है कि जब बच्चे को जो है ब्रेस्ट फीडिंग करवाने टाइम में दिक्कतें होती हैं, बच्चे को हो सकता है कि थोड़ा ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो जाए, ठीक है। तो ये सारे कुछ क्या हैं डिसएडवांटेज हैं LSCS के। तो कुछ प्रॉफिट है तो कुछ तो डिसएडवांटेज होगा ही, जिसका एडवांटेज है उसका डिसएडवांटेज होगा ही, तो इसको इग्नोर थोड़ा करना पड़ता है क्योंकि और कोई ऑप्शन बचता नहीं है। तो इसी तरह से आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगी। अगर वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करिए कि नेक्स्ट जो वीडियो है आपको किस टॉपिक पे चाहिए। और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर कर दीजिए और अपना ऐसे ही प्यार देते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। Thank you for watching my video. Bye bye. मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, नए कंटेंट के साथ। बाय।